I welcome you all my dear students to my channel Ingenious Study. आज की स्टोरी बहुत ही गजब की है, उसका नाम है A Good Boy. पूरी स्टोरी को इंग्लिश से हिंदी में ट्रांसलेट करेंगे, एक एक वर्ड का ट्रांसलेशन आपको मैं बताऊंगा। A Good Boy, एक अच्छा लड़का, ठीक है। रीडिंग करेंगे, ट्रांसलेशन, हार्ड वर्ड भी सीखेंगे, Grammar भी सीखेंगे, स्ट्रक्चर, और पूरी की पूरी स्टोरी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप रीड करके स्टोरी को खुद से ही ट्रांसलेट करने की आप कोशिश कीजिएगा, ठीक है। पहले आप ये देख लीजिए, ठीक है। ओके, लेट्स स्टार्ट। ओके, क्या होता है, एन ओल्ड वुमन, इसको क्या बोलते हैं, वुमन। एन ओल्ड वुमन, एक वृद्ध महिला, वांट मतलब चाहना, वांटेड मतलब चाहती थी, वर्ब की पास्ट फॉर्म है। एन ओल्ड वुमन वांटेड, एक बूढ़ी महिला चाहती थी, क्या चाहती थी, टू क्रॉस मतलब पार करना चाहती थी। टू क्रॉस व्हाट, क्या पार करना चाहती थी, अ रोड, एक सड़क। एक बूढ़ी महिला एक सड़क को पार करना चाहती थी। She was weak, वह थी, वीक मतलब कमजोर, वह कमजोर थी। देयरफॉर, इसलिए she wanted help, वह चाहती थी, क्या चाहती थी, हेल्प मतलब सहायता, इसलिए वो सहायता चाहती थी। She waited, उसने इंतजार भी किया बेचारी ने। She waited, उसने इंतजार किया, लॉन्ग मतलब देर तक, एंड और अलोन यानी अकेले। कैसे इंतजार किया, देर तक इंतजार किया और अकेले इंतजार किया कि कोई मेरी हेल्प कर देगा सड़क पार करने में। She सॉ, उसने देखा, सी मतलब होता है देखना, उसी की पास्ट फॉर्म है सॉ, उसने देखा। She, she saw, she saw, उसने देखा, क्या देखा, a large number of school boys. क्या देखा, अ लार्ज मतलब एक, लार्ज यानी बड़ी, नंबर मतलब संख्या, एक बड़ी संख्या देखा। ऑफ मतलब की, किसकी, स्कूल बॉयज की, मतलब स्कूल के लड़कों की एक बड़ी संख्या देखा, मतलब काफी सारे स्कूल के लड़कों को देखा। They were laughing and talking, they were laughing, देखो ये क्या है आपका पास्ट कॉन्टिन्यूस tense है, सब्जेक्ट आपका प्लूरल है इसलिए वर लगेगा, नहीं तो वाज लगता है सिंगुलर के साथ। दे वर गोइंग, वे जा रहे थे, दे वर ईटिंग, वे खा रहे थे, वैसे ही दे वर लाफिंग, वे हंस रहे थे, एंड टॉकिंग और बात कर रहे थे। They were laughing and talking, वे हंस रहे थे और बात कर रहे थे वो लड़के बहुत सारे, है ना। फिर क्या हुआ, दे वर गोइंग, वे जा रहे थे, वो जो लड़के थे school boys, they were going, वे जा रहे थे, कहाँ जा रहे थे, होम यानी घर जा रहे थे। आप बोलोगे सर जब भी आप कहीं जाते हैं तो गो के साथ टू लगाते हैं ना, तभी तो लिखते they were going to home होना था, आप तो ऐसे ही पढ़ाते हैं अब आज तक, आपने यहाँ टू क्यों नहीं लगाया। देखो बच्चों, जब भी आप घर जाते हैं और डायरेक्ट जब होम लिखा रहता है ना, तो ये होम एक एडवर्ब भी होता है। देखो होम एक नाउन भी होता है, ठीक है, लेकिन ये एडवर्ब भी होता है जिसका मतलब ही होता है घर की तरफ।
सही है ना? तो जब ऐसा होता है, जब अकेला ये वर्ड आता है तब टू लगाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि उस समय ये एडवर्ब के जैसे काम करता है गो के साथ, है ना। अगर मैं बोलूं माई होम हिज होम, तब तो पक्का हो जाता है कि वो नाउन है, क्योंकि नाउन के पहले ही माई या हिज लगता है, तब आप टू लगाते हैं। दे वर गोइंग, अगर टू कब लगाते हैं? जब यहाँ पर लिखता है देयर होम, अपने घर, लेकिन यहाँ पर सिर्फ होम है तो डायरेक्ट टू लगाने की जरूरत नहीं है। दे वर गोइंग होम, वो घर की तरफ जा रहे थे। सो, इसीलिए दे वर हैप्पी, वे थे हैप्पी मतलब खुश, वो खुश थे। दे लुक्ड, उन्होंने देखा, उन स्कूल बॉयज ने देखा। जब भी आप देखते हैं किसी की तरफ तो एट लगाकर लिखते हैं, लुक के साथ एट आता है, लेकिन सी के साथ नहीं, सॉ के साथ कोई एट नहीं आता, है ना, क्योंकि लुक का मतलब होता है जानबूझ के किसी चीज को देखना और सॉ का मतलब दिखाई पड़ना, है ना, आपको कोई चीज दिखाई पड़ जाती है। देखो अभी यहां पर देखना, शी सॉ मतलब उसने देखा का मतलब उसे दिखाई दिया, ये मतलब उसे दिखाई पड़ गया। क्या दिखाई पड़ा? एक बड़ी संख्या दिखाई पड़ी स्कूल बॉयज की, ये मतलब इसका। और लुक का मतलब होता है जानबूझ के देखना, है ना। सी मतलब आपके, आप कहीं जा रहे थे, आपके आंखों के सामने कुछ आ गया, आपने जानबूझ नहीं देखा, वहां सी इस्तेमाल हो, इस्तेमाल होगा। और जानबूझ के आप किसी की तरफ देख रहे हैं तो वहां पर लुक इस्तेमाल होता है, समझ गए? हाँ। और लुक के साथ एट आता है, सी के साथ कुछ आपको प्रेपोजिशन नहीं लगाना, ठीक है। दे लुक्ड, उन बच्चों ने, उस स्कूल बॉयज ने देखा, एट किसको देखा? एट लगा के लिखेंगे दी ओल्ड वुमन, उस वृद्ध वुमन, वुमन मतलब उस वृद्ध महिला को, उस बूढ़ी महिला को देखा उन्होंने। लेकिन क्या हुआ? They did not help her, उन्होंने मदद नहीं की। दे डिड नॉट हेल्प, उन्होंने मदद नहीं की, हर मतलब उसकी, उस बूढ़ी महिला की। एंड और वॉक्ड ऑन, देखो पास्ट फॉर्म वॉक्ड ऑन मतलब चले गए, वहां से वो चलते चले गए, उन्होंने चलना जारी रखा, वहां से चले गए, ठीक है, इसलिए ऑन लगा है, उन्होंने चलना उन्होंने जारी रखा, वॉक्ड ऑन, वे चले गए। बट लेकिन वन बॉय, एक लड़का, वेंट मतलब गया, किसके पास गया? टू लगा के लिखेंगे, went to the old women, the old woman मतलब उस वृद्ध वुमन, वुमन, वुमन मतलब महिला के पास, उस ओल्ड महिला के पास एक लड़का चला गया। ही सैड, उसने कहा, किससे कहा? हर मतलब उससे, तो टू लगाकर लिखना है, जब भी आप किसी किससे कुछ कहते हैं तो से के साथ टू लगाकर लिखना पड़ता है जिससे आप कुछ कहते हैं। ही सैड, उसने कहा, टू हर उससे। और जब आप किसी को कुछ बताते हैं तो टेल के साथ, टेल के साथ डायरेक्ट आप लिखते हैं किसको? ही टोल्ड मी, और टू टेल के साथ टू मत लगाना, सेट के साथ टू लगता है, है ना। ही सेड टू हर, उसने कहा उससे, उस लड़के ने उस बूढ़ी महिला से क्या कहा? ये इन्वर्टेड कॉमा के अंदर जो चीज है वो कही, मदर, माँ, डू यू वांट, क्या तुम चाहती हो टू क्रॉस, पार करना, द रोड, ये सड़क, क्या तुम ये सड़क पार करना चाहती हो? I will help you, I will help, मैं मदद करूंगा, यू मतलब तुम्हारी, आई विल हेल्प यू, मैं तुम्हारी मदद करूंगा। आई विल टेक, टेक का मतलब किसी को कहीं ले जाना, आई विल टेक यू, मैं तुम्हें ले जाऊंगा, कहां ले जाऊंगा? तो टू लगा के लिखना जगह का नाम, है ना। I will take you to the other side, दूसरी तरफ, इस सड़क के दूसरी तरफ या दूसरे किनारे ले जाऊंगा। हम्म, जैसे कि मैं बोलूं मैं आपको मुंबई ले जाऊंगा, तो मैं कैसे बोलूंगा? I will take you to Mumbai. देखो टू के साथ टू लगा के लिखना है, कहाँ ले जाऊंगा, है ना। ओके, वैसे ही क्या बोलता है वो लड़का, I will help you, I will help you, मैं तुम्हारी मदद करूंगा। I will take you to the other side, मैं तुम्हें दूसरी तरफ ले जाऊंगा, वो लड़का कहता है। द बॉय, उस लड़के ने, हेल्प मतलब मदद की, हेल्प्ड मदद की, किसकी? दी ओल्ड वुमन, उस बूढ़ी महिला की। देखो मैंने इसको दी पढ़ा, टी एच ई को मैंने दी पढ़ा, इस टी एच ई को आप द भी पढ़ते हैं। यहाँ दी क्यों पढ़ा मैंने? इसलिए दी पढ़ा क्योंकि इसके बाद जो जस्ट बाद जो वर्ड लिखा हुआ है ना, वो ए ई आई ओ यू वाले साउंड से, मतलब स्वर वाले साउंड से स्टार्ट हो रहा है। ओल्ड को हम अ से पढ़ते हैं ना, ओल्ड, ये अ क्या है? स्वर है। तो स्वर वाला साउंड से अगर जस्ट आगे का कोई वर्ड शुरू होता है तो इस टी एच ई को दी पढ़ते हैं, है ना। जैसे कि टी एच ई के साथ फिल्म में आप देखते हैं, फिल्म खत्म होती तो ये लिखा आता है ना, इसको द एंड नहीं, दी एंड, क्या पढ़ते हैं? दी एंड, दी एंड ऐसे पढ़ते हैं। दी पढ़ना है आपको, ये एक नया छोटा सा कॉन्सेप्ट था वो आपको बता दिया, है ना। The boy help the old woman, उस बूढ़ी महिला की उस बॉय ने हेल्प की। ही लेड, वो ले गया, लीड की पास्ट फॉर्म है। लीड मतलब किसी को रास्ता दिखाना, कहीं ले जाना, आगे आगे चलते हैं आप उसको, है ना, रास्ता दी प्रशस्त करते हैं मार्ग, उसको बोलते हैं लीड। तो उसकी पास्ट फॉर्म है लेड। ही लेड, उसने वह ले गया, हर मतलब उसे, अक्रॉस द रोड, अक्रॉस मतलब होता है के पार, किस चीज के पार? द रोड, उस सड़क के पार ले गया। मैं बोलूं नदी के पार ले गया तो अक्रॉस द रिवर, जंगल के पार ले गया तो अक्रॉस द, uh, फॉरेस्ट, टनल के पार ले गया अक्रॉस द टनल, ऐसे टाइप से, है ना। ही लेड हर, वो ले गया उसे, अक्रॉस द रोड मतलब सड़क से पार ले गया, उस पार। He did a good deed, he did उसने किया, डू यानी करना, उसकी पास्ट फॉर्म में डिड, उसने किया, क्या किया? अ गुड मतलब एक अच्छा, डीड मतलब कर्म, कर्म या काम, उसने एक अच्छा कर्म किया। ही वॉज, वह था, हैप्पी मतलब खुश, वो खुश था, वो जो लड़का था वो खुश था। ही सैड, उसने कहा, उस लड़के ने क्या कहा, देखो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर है, उस लड़के ने क्या कहा, आई हेल्प्ड, मैंने मदद की, मैंने मदद की, समबडीज मदर, समबडीज मतलब किसी की, एपोस्ट्रोफ ऐसा किसी की, मदर मतलब माँ की, मैंने किसी की माँ की मदद की है। सो, इसीलिए somebody will help my mother, इसलिए कोई, समबडी मतलब कोई, विल हेल्प मतलब मदद करेगा, माय मदर मेरी माँ की, कोई मेरी माँ की मदद करेगा। कब? इन मतलब में, हर मतलब उसके, ओल्ड एज मतलब बुढ़ापे में, है ना। आई हेल्प्ड समबडीज मदर, मैंने किसी की माँ की मदद की। सो, इसीलिए somebody will help my mother in her old age, तो कोई मेरी माँ की मदद करेगा उसके बुढ़ापे में, इन हर ओल्ड एज मतलब बुढ़ापे में उसके, है ना।
ऐसा वो कहता है। उसके बाद वो जो ओल्ड लेडी है, बूढ़ी महिला, वो क्या कह रही देखो, डियर गॉड, प्रिय भगवान, बी काइंड, बी मतलब होना, क्या होना, काइंड मतलब दयालु होना, मतलब दया करना। किसको, किसके प्रति दयालु होना, टू लगा के लिखेंगे, टू दिस Good Boy, इस भले लड़के के प्रति, इस लड़के के प्रति है भगवान आप क्या होना, दयालु होना, मतलब इस पर दया करना। ऐसा कह के दया दुआ देती है वो बूढ़ी महिला। सेड मतलब ऐसा कहा किसने, दी ओल्ड वुमन, उस बूढ़ी महिला ने, इन हर प्रेयर, अपनी प्रार्थना में। अब किससे कहा वो नहीं लिखा है, नहीं तो यहां पर टू लगा के लिखते। ही सेड, नहीं सेड मतलब कहा, किसने कहा, द ओल्ड वुमन, उस बूढ़ी महिला ने। किससे कहा, अगर वो लिखता तब टू लगा के लिखते, यहां पर ऐसा लिख सकते टू गॉड, वो अलग केस हो जाता, टू गॉड वो लिखने की जरूरत नहीं है, है ना? ऐसा बूढ़ी महिला ने कहा, इन हर प्रेयर मतलब अपनी प्रार्थना में, प्रार्थना करते हुए कहा। ठीक है, कैसी लगी स्टोरी मुझे आप जरूर बताना। यहाँ थोड़ा सा एक Grammar बता दो। देखो, बी मतलब होना, काइंड यानी दयालु, ठीक है, और दयालु मतलब टू, किसके प्रति। जैसे मैं बोलूँ तुम्हें अपने माता पिता के प्रति ना दयालु होना चाहिए, तो मैं कैसे बोलूंगा, you should, you should be, तुम्हें होना चाहिए काइंड, किसके प्रति, टू लगा के लिखेंगे, टू योर पेरेंट्स, तुम्हें अपने माता पिता के प्रति दयालु होना चाहिए, है ना। हमें अपने से बड़ों के प्रति ना सच्चा होना चाहिए, मतलब उनसे झूठ नहीं बोलना चाहिए। तो मैं कैसे बोलूंगा, जैसे मैं बोलूं मैं अपने बड़ों के प्रति सच्चा हूं, तो मैं क्या बोलूंगा, I am true to the elders, मैं बड़ों के प्रति क्या हूं, सच्चा हूं, ठीक है ना, ओके। जैसे कि मैं अपने छोटे भाई, भाई के प्रति दयालु हूं, मैं उसकी बड़ी दया करता हूं, तो मैं क्या बोलूंगा, आई एम काइंड, मैं दयालु हूं, किसके प्रति, टू लगा के टू माय ब्रदर, चलो ब्रदर लिख दिया अपने भाई के प्रति, छोटे भाई को हम यंगर ब्रदर लिख सकते हैं, ओके। तो कैसी लगी स्टोरी मुझे कमेंट करके जरूर बताना, ओके। और वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज लाइक करना, अपने दोस्तों को, फ्रेंड को, रिलेटिव्स को आप शेयर भी जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। Thank you very much my dear student.